नमस्कार दोस्तों सभी दरसोको का फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है दोस्तों आज आमारे पास एक फिलिप्स कम्पनी की अल्टरा सिलिम टीवी आई है और चलिए इस अल्टरा सिलिम टीवी पर हम देखेंगे दोस्तों किस तरह की फॉल्ड आई है जो हमें रिपेर क थब्बे आ रही है दोस्तों और इसतरा की which F goods color vantage problem भी बोया जात है तो देख सकते हैं दोस्तों कि पारडыш ने सब्ढस एक ये वह demost्वी करते हैं और ओपेन करने के बाद हम दिखाएंगेे दौस्तों काहांसे ये problem हुआ है तो दोस्तो ऐसी फॉल्ड जो है दोस्तो अधिकतर हमारे PTC खराब होने से भी होती है और मेगनेट के कारान से भी होती है तो चलिए हम ओपन करके देखते हैं सबसे फेले तो TV हमारी ओपन हो चुकी है और देख सकते हैं दोस्तो इसमें जो सर्कीट बूर्ड लगा हुआ है इसे हम बाहर निका PTC रिक्वेस्ट है वीडियो को अन्त तक देखिए वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलेंगे दोस्तो तो जो देख सकते हैं दोस्तो यह PTC हमारी इस जगह लगी हुई है और PTC कैसे काम करती है दोस्तो जब भी हमारी स्रीज लेंप के जरीए हम PTC को चेक करते हैं तो जैसे हम पावर देंगे दोस्तो PTC जब हमारी गरम हो जाती है तब हमारी थोड़ी देर बाद हमारी जो है दोस्तो पावर ओन होती है टीवी तो दोस्तो PTC उस तरह से काम करती है अगर स्रीज लेंप के जरीए अगर आपकी PTC काम नहीं करती है, सिरीज लेंप को जैसे ही धीमा होगी, तब TV ON होनी चाहिए, अगर उस तरह ON नहीं होगी, तो समझ जाना चाहिए, यह PTC है हमारी खराब है, तो इस तरह से वह PTC है, इस PTC को हम बाहर निकालेंगे, और बाहर निकालने के बाद इसको हम exchange करके देखेंगे दोस्तों अगर यह solve होती है तो ठीक है और नहीं तो दोस्तों हम दुसरा भी विदी बताएंगे दोस्तों अगर PTC को चेक किया जा सकता है बहुत ही आसान से अगर आपके पास multimeter नहीं है तो इसे हिला कर भी चेक कर किया दोस्तों यह बिल्कुल सही हो जाएगे चलिए हम इसे लगा के एकबर देखते हैं तो इसे हम circuit पर हम लगा चुके हैं अब इसे अच्छी तरह से हम solve कर देंगे और फिर से हम दुबारा power देंगे इस tv पर और देखेंगे दोस्तों यह fold जो धब्बे आ रही थी दोस्तों red color की धब्बे वो हमारी solve होती है या नहीं तो दोस्तो color peach की problem दोस्तो या धिकतर हमारी यह PTC खराब होने सही होती है तो चलिए हम इसे solve कर लेते हैं और एक बार हम power देकर के देखते हैं तो यह PTC लग चुकी है तो अब circuit board को हम फिर से दुबारा set कर देना है अच्छी तरह से तो यहां जो wire हम खोले हैं दोस्तो power button की और fancer की सभी wire को हम लगा देंगे और यह video code के लिए है यहां हम इस jack को भी लगा चुकी है सभी jack हमारी लग चुकी है अब चलिए हम इस tv को जो है board फिर से जिस तरह से set किया हुआ था उसी तरह से हम fitting कर देंगे इस ते और फिर से हम दुबारा power दे करके देखेंगे तो चलिए हम tv पर हम power दे करके देखते हैं दोस्तो टीवी पर हम power दे चुकी है अब चलिए screen पर हम जाके देखते हैं तो दोस्तो screen पर हमारी power आज चुकी है अब चलिए हम इसे stand by release करते हैं तो stand by release करके हम देखते हैं इसमें तो देख सकते हैं दोस्तो जैसा ही हम इस्टेनबाय से रिलिज कियें से और टीवी हमारी बिल्कुल सही हो चुका है और थोड़ा सा एक धबा बचा हुआ दोस्तो इसे आप मेंगनेट के जरिये भी solve कर सकते हैं और नहीं तो दोस्तो टीवी को दुबारा फिर से आप पावर आप ऑँ करेंगे तो ये भी solve सही हो सकता है चलिए एह वार फिर से हम दुबारा पावर आफ करते हैं और इसे आउन करके देखते हैं तो दोस्तो ये पावर आफ कर चुकी है अब फिर से दुबारा computer glitch करके देखते हैं दोस्तो ऐसी problem जो है कमेंड पर कमेंड करना न भूलेंगे दोस्तों और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दिजगा चैनल पर नहीए अथे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजगा और ऐसे निसे कंटेंड वाले वीडियो रोज देखना चाहते हैं तो